नमस्कार दोस्तों मेरा नम साधन और आप सबका स्वागत है एक और नए और इंट्रेस्टिंग वीडियो में दोस्तों इस वक्त में हरा रूपू के दुरुगा पुजा मैं पंडाल पे मौझूद हूँ अज यहां पे काफी भवरूप से बालू का पंडाल आप देख सकते ह सब सरया आप नहीं जम्सितपूर के अलग लगार आ रहे है रहा हैं जम्सितपूर के लोग यहां पर देखने के लिए इस बालू कबसे भूए पंडाल है का उल सब्सक्राइब को बताना चाहूंगा यह पंडाल जो है गोवा में हर साल सेंट फस्टिवल होता है उससे लिया हुआ आकरती है और गोवा के थीम पे ही यह बालू से बनाया है काफी यूनीक भी है और काफी कई सारे परेशानियों का भी सामना करना पड़ा होगी रेट अगर बारी सुपी दे कहीं ने कहीं इससे यह बालू से बनाया हुआ और रे तिकर से जो बनाया है बारिस का कलपना हम लोग नहीं किया है यह पंडाल काफी भव्यता प्रदान कर रही है हमारे कमीटी को इस छेत्र को और काफी दूर-दूर से लोग आ रहे हैं इस पंडाल को देखने के लिए बाकि इस पंडाल में बालू, सिमेंट, और पुठी का यूज़ किया गया है इस एक महिने से ज्यादा समय लगिया करीगर को बनाने में और यह करीगर मंदायमनी से आएं हुए करीगर थे, बंगाल मंदायमनी से कितने करिगर आये है लगभग 23 से 24 करीगर यह पंडाल को बनाए है बात करें मुर्ती के काफी सुन्दर और भग यह दिश्टी मुर्ती हमारा हर साल बंगाल के करीगर आते हैं जिनका नाम देबुदा है देबुदास नाम है उनका वो हर साल 1966 से वो आ रहे थे उनके बेटे आ रहे थे यही परशों से आप लगता है यहां पूजा होता आ रहा है पहले जगह इसमें बदला है पहले अवेवटू बजाय पे होता था धीवेदीवे जगह जैसे-जैसे लोग का अधिक व्रमन होता है चला यहां पंडाल पुवी तरीका से यहां स्थापित हो चुछा है कि मुन तो खट हुआ कहा के रहने वाले कंटाई बात करें यहां पर आपने काफी सुंदर पंडाल बनाया इसके बारे में बते हैं क्या बनाया है यहां पर लग गिया एक मैना बाइस दिन चाभ यहां पर लगाता है इसमें बोरा है बास का प्डरी है और वहीं पेंड है और पजम बसका हैए और सिम्यंड है वालु है पैंट है इंया पर पचीश साट मेंरे है अब गांदाल की तो आपने रेट से बनाने के घर रिए रेट है अभी लोग आ रहे हैं लोग कैसा बोल रहे हैं तो उमीद तो पबलिक का है ला तारीब करें कुछ भी करें वो तो पब्लिक का है कि अंदिर पुमार सिंग हुआ हरुगुटु काली मंदिर दुर्गा पुजा सभीटी का मैं सथी हूं यह जो मुर्ती है यह और बंगाल के कारिगर के द्वारा पिछले एड़ मिने के समय के अंतरा ने बनाई गिया है इसमें किसी भी परकार का वस्त यूज नहीं किया गिया है जो चम्मज हम लोग आइसक्रीम वेगरा में यूज करते हैं लकडी का उसी से पूरा मुर्ती का डि ले गाए इसका जो हम लोग की निया रेत का पड़नाल जो कि पूरा जम्सेद्पूर में अपने लिए अनोखा है उसी के दिम के अनुसार मुर्ती भी आसा करना चाहते थे कि जो पूरे जम्सेद्पूर में अलग हो हम लोगे ग्रामीन छेत्र में इस तरह का कलाकारी हम लो दकि पूरा टाउन जो हम जम्सेद्पूर है पूरा इस पंडाल को इस मुर्ती को दरहित करें यह पूरे पंडाल का बजट ने कここ मुर्टी का अगर ली आ जाै तो यहben है तो Öz法 कर ते हैं इस उनक्रित कि कि अ सै पहले आपका नाम क्या है मेरे नाम मोनु शाओ पनडालापको अच्छा कहा Bye Bye व्हक है तु झामसित्भूर में इस टैप के पारहरा पंडाल को अच्छा तरगा पहले हैं पहले दसा पंडालाप पहले कभी देखे थे इस तरह नहीं देखे इस बार देखने को मिला है और यह जो मूर्ती बनाए गया है इसके बारे में आपको क्या कहाना है अच्छा है बहुत अच्छा काफी अच्छा लग रहा है और जैसे कि बाकी जगा में प्लास्टिक या फिर कुछ भी धर्माकॉल यूज करते हैं काफी यह के लिए हानी कारेख होता है तो उसके बाहरे कि पब्लिक को सिंबल मिल रहा है कि लकली का यूज की हो सकता है प्लास्टिक से तो अच्छा है और आप अपने परिवार या फिर अपने दोस्त का साथ है आप जमशित्पूर में और भी जितने दर्सक है या फिस रधाल उनक है जो सिंबल दे रहा है यह पंडाल बाग बड़ा हर गुटू में कुछ आगे का भविस में काम आएगा रेत से बना हुआ है बाकी आप जमसित्पूर के कहा का पंडाल घूमें आप यह तो आप यहीं पर बगल में रहते हैं आप इमनिंग में जाएंगें बाकी सब सारे अभी तक सबसे लगाई पंडाल यहां के लिए अभी बेश्ट है नहीं कि यह सबसे बेश्ट पंडाल में से एक है जमसित्पूर घूमें उसके बाद ही तो आप समझ सकते हैं पबलीक के रियक्शन किस तरह से है पंडाल के अंदर मौजूद है और पंडाल के अंदर प्रत प्रतिमा में जो भी समान यूज किया गया है यह सब चम्मच लेकडी का चम्मच जो हम लोग यूज करते हैं नॉर्मल घर में आप कहीं पर भी उससे बनाया गया है और काफी आकर्सक लग रही यह पंडाल के यह प्रतिमा जो काफी लोगों को पसंद आ रहे हैं यहां पे जम्षित्पूर नहीं जम्षित्पूर के अलग-अलग जीले से लोग आ रहे हैं और जम्षित्पूर के अलग-अलग गाहों से लोग आ रहे हैं इस पंडाल को देखने के लिए काफी आकर्सक है जम्षित्पूर में इस तरह का पहला पंडाल है और पहला मूर्ति है जो आ आप कहां से वीडियो देख रहे हमें जरूर बताएगा और इस पंडाल के बारे में आपको क्या राय हमें जरूर बताईएगा मिलते के नई वीडियों के साथ तब तक टेक क्यार बाई बाई